नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। भारत 14 जुलाई को दोपहर 2 से 3 बजे के बीच में स्पेसशिप चंद्रयान 3 को लॉन्च करेगा। इसरो ने यह जानकारी दी है। इसके पहले इसरो चीफ एस सोमनाथ ने बताया था कि चंद्रयान 12 जुलाई से 19 जुलाई के बीच लॉन्च होना है। यान पूरी तरह तैयार है। इसे बुधवार को ही लॉन्चिंग यान में फिट किया गया था। अगर चंद्रयान थ्री का लैंडर चाँद पर उतरने में सफल होता है तो भारत ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। इससे पहले अमेरिका, रूस और चीन चंद्रमा पर अपने स्पेसक्राफ्ट उतार चुके हैं। चंद्रयान टू मिशन को 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। करीब दो महीने बाद 7 सितंबर 2019 को चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरने की कोशिश कर रहा विक्रम लैंडर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इसके बाद से ही भारत चंद्रयान थ्री मिशन की तैयारी कर रहा है। मध्य प्रदेश की पंद्रहवीं विधानसभा का मानसून सत्र 10 जुलाई के बजाय 11 जुलाई से शुरू होगा। यह सत्र 15 जुलाई तक चलेगा। राज्यपाल के आदेशानुसार इसकी अधिसूचना गुरुवार को मध्य प्रदेश विधानसभा सचिवालय ने जारी की है। विधानसभा के प्रमुख सचिव अवधेश प्रताप सिंह ने बताया कि पाँच दिवसीय सत्र में कुल पाँच बैठकें होंगी। इस दौरान शासकीय कार्य संपादित किए जाएँगे। उज्जैन में महाकाल लोक के बाद अब जल्द ही उज्जैन रेलवे स्टेशन नए रूप में आकार लेने जा रहा है। 825 करोड़ रुपए से रेलवे स्टेशन की सूरत बदल जाएगी। स्टेशन के रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के नए नक्शे को केंद्रीय रेल मंत्री की स्वीकृति मिल गई है। नए प्रोजेक्ट के मुताबिक भवन की इमारत का प्रवेश द्वार भगवान शिव के त्रिनेत्र के आकार में बनेगा। यात्रियों के प्रवेश के लिए तीसरा नेत्र खुला रहेगा, जबकि बाकी दोनों नेत्रों से बाहर निकलने का रास्ता बनेगा। 11 अक्टूबर 2023 को श्री महाकाल महालोक का लोकार्पण PM Narendra Modi ने किया था। निर्माण होने के बाद उज्जैन में यात्रियों की संख्या में अप्रत्याशित इजाफा हुआ है। अब रेलवे ने भी बढ़ती भीड़ को देखते हुए उज्जैन रेलवे स्टेशन का कायाकल्प करने जा रहा है। करीब 825 करोड़ रुपए से स्टेशन का विकास किया जाएगा। इसके लिए कंसल्टेंसी एजेंसी प्लान तैयार कर ली है। उज्जैन रेलवे स्टेशन का विकास पूरी तरह से हवाई अड्डे की तर्ज पर किया जाएगा। वंदे भारत ट्रेन में यात्रा करने वाले लोगों के लिए अच्छी खबर है। रेलवे कम दूरी और कम यात्री वाली कुछ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों का किराया घटाने पर विचार कर रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक छोटी दूरी वाले कुछ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों की सीटें पूरी तरह फुल नहीं हो पा रही हैं। ऐसे में किराए का रिव्यू किया जा रहा है। संभावना जताई जा रही कि 25 से 30 प्रतिशत किराया कम हो सकता है। रिपोर्ट में बताया गया कि इंदौर, भोपाल भोपाल, जबलपुर और नागपुर बिलासपुर एक्सप्रेस समेत अन्य वंदे भारत ट्रेनों के किराए में कमी होने के आसार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जून महीने में भोपाल जबलपुर वंदे भारत एक्सप्रेस में केवल उनतीस प्रतिशत सीट ही भरी हुई थी। वहीं इंदौर भोपाल वंदे भारत एक्सप्रेस में केवल 21 प्रतिशत ऑक्यूपेंसी रही है। भोपाल जबलपुर तक एसी चेयर का किराया एक हज़ार पचपन रुपये है, जबकि एग्जीक्यूटिव चेयर कार टिकट की कीमत एक हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये है।
सोशल मीडिया फर्म मेटा के मालिक मार्क जुकरबर्ग ने बुधवार रात नई माइक्रो ब्लॉगिंग साइट थ्रेड्स को लॉन्च किया है। इसे ट्विटर का कॉम्पिटिटर माना जा रहा है। कुछ यूजर्स इसे ट्विटर किलर भी नाम दे रहे हैं। ट्विटर के दुनिया भर में 100 करोड़ से ज़्यादा यूजर्स हैं। मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने बताया कि सिर्फ दो घंटों में थ्रेड्स से 20 लाख लोग जुड़ गए। चार घंटे बाद इसकी संख्या बढ़कर 50 लाख के पार पहुंच गई। इसे अभी 100 देशों में लॉन्च किया गया है। यूरोपियन यूनियन में रेगुलेटरी चिंताओं की वजह से इसे लॉन्च नहीं किया गया है। मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। इंदौर, खंडवा और सागर में भी जमकर बारिश हुई। विदिशा, धार और छिंदवाड़ा में तेज पानी गिरा। पन्ना में बिजली गिरने से चार लोगों की मौत हो गई। वहीं टीकमगढ़ में भी बिजली गिरने से दो किसानों ने दम तोड़ दिया। प्रदेश में इंदौर और जबलपुर समेत 21 जिलों में गुरुवार को भारी बारिश का अलर्ट है। इन जिलों में चार इंच से ज़्यादा पानी गिरने की संभावना है। शुक्रवार से बारिश का स्ट्रॉन्ग सिस्टम एक्टिव होगा। इससे लगातार तीन दिन तक प्रदेश में तेज बारिश का दौर जारी रहेगा। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में झारखंड को छोड़कर देश के सभी राज्यों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। दिल्ली, एनसीआर और दक्षिणी राज्य केरल के छह जिलों में गुरुवार सुबह से जमकर बारिश हो रही है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।